ऐसे घरों में नहीं होता मां लक्ष्मी का वास, जीवन में हमेशा बनी रहती है पैसों की किल्लत। एक, जिन घरों में पूजा का दीपक फूंक मारकर बुझाया जाता है उन घरों में मां लक्ष्मी नहीं रुकती हैं। दो, अगर आपके घर में रात के जूठे बर्तनों का ढेर लगा रहता है और उन्हें सुबह साफ किया जाता है तो ऐसे घर में लक्ष्मी नहीं ठहरती है, इस आदत में सुधार करें। तीन, जिन घरों में देवी देवताओं के लिए अपशब्दों का प्रयोग किया जाता है वहां लक्ष्मी कभी वास नहीं करती हैं। चार, सूर्यास्त के बाद जिन घरों में झाड़ू लगाई जाती है वहां भी लक्ष्मी वास नहीं करती हैं। पाँच, पितृपक्ष में जिन घरों में पितरों का तर्पण और श्राद्ध नहीं किया जाता है उन्हें हमेशा धन की समस्या बनी रहती है। छह, mata lakshmi ऐसे घरों में रहना पसंद नहीं करती हैं जहां पर आलसी लोग रहते हों। आलसी लोगों के पास लक्ष्मी ज्यादा समय तक टिकती ही नहीं है। जो लोग सूर्योदय के बाद तक सोते रहते हैं वो राक्षसी प्रवृत्ति के माने जाते हैं। ऐसे लोगों से माता रुष्ट हो जाती हैं। सात, शाम के समय घर में अंधेरा नहीं रहने देना चाहिए, ऐसे घर में मां लक्ष्मी नहीं रुकती हैं। सूर्यास्त के बाद घर में रोशनी जरूर करें, संभव हो सके तो पूजा घर में या तुलसी जी के समीप दिया जलाना चाहिए। मां लक्ष्मी जरूर प्रसन्न होती हैं। आठ, टूटी हुई कंघी से बाल संवारना घर में धन के लिए अपशगुन माना जाता है। नौ, यदि आप रात में बिना पैर धोए या गीले पैर ही सो जाते हैं तो ये धन के लिए अपशगुन है, ऐसा कतई न करें। दस, अगर आपको नाखून चबाने या दांतों से काटने की आदत है तो ये भी धन के लिए अच्छा नहीं है, ऐसी आदत को बदलें। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।